Hello my dear students, I hope you all are well. Now let's start your fourth chapter and your chapter name is solids, liquids and gases. Okay? और इसका मतलब होता है, सॉलिड का मतलब होता है ठोस, लिक्विड का मतलब तरल और गैसेज यानी कि गैसेज। ओके, और इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे, we will learn matter. First जो पॉइंट है, इस, जो है पहला आपका पॉइंट है वो है आपका states of matter, changes of states, solute, solvents and solution, separation of substances. Okay, तो इन इन चीज़ों के बारे में हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आपका जो है ये चैप्टर। और इसमें पहली लाइन जो है यहाँ पे देख सकते हैं, all things take up space and have mass. Okay, यानी कि जितनी भी वस्तुएँ हैं वो क्या करती हैं, वो स्पेस लेती हैं और उनकी कुछ मास होते हैं। Any substance that has mass and occupy space is called matter. और कह रहा है कि वो सबस्टांस, वो कोई भी सबस्टांस जिसके पास मास है और जगह घेरती है उसे हम लोग कहते हैं मैटर। ओके, उसके बाद से अगला जो है solids, liquids and gases और the three states of states of matter, है ना। सॉलिड हो गया, लिक्विड हो गया और गैसेज, ये जो है तीन अवस्था है मैटर के। यहाँ पे कह रहा है कि identify the solid, liquid और gas in each example and then write them in the correct column to complete the table. यहाँ पे कह रहा है कि जो है ना, यहाँ पे कुछ फिगर्स दिए गए हैं सॉलिड, लिक्विड और गैसेज के, उसको पहचानिए और पहचान के यहाँ पे जो भी कॉलम दिया गया है उसको भरिए। तो ये आप लोग जो है खुद से अपने, हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे अगले, आ, आ, चलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट पेज पे। सेकंड जो आपके चैप्टर का जो सेकंड पेज है, आ, देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे है यहाँ पे। और इसका जो पहला टॉपिक है वो है आपका स्टेट्स ऑफ मैटर्स, यानी कि मैटर की अवस्था, द्रव्य की अवस्था। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि all matter are substances is made up of small particle. जितने भी जो है आपके द्रव्य हैं, पदार्थ हैं, वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स, कणों से मिलके बने हुए हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे कह रहे हैं कि this particles are arrange in different ways in solid, liquids and gases. और ये जो पार्टिकल है इनको अरेंज किया जाता है अलग, ये जो है अरेंज होते हैं अलग-अलग तरीकों से, और solids में, liquids में और गैसेज में, यानी कि सॉलिड और लिक्विड में, गैसेज में इनकी जो अरेंजमेंट होती है वो क्या होती है, अलग-अलग होती है। तो फर्स्ट हम लोग बात करेंगे solids की, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है पार्टिकल्स के अरेंजमेंट पहले यहाँ पे सॉलिड में आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके स्क्रीन पे है। और लिखा क्या है, तो यहाँ पे लिखा है कि कह रहा है कि solids are substances in which the particles are packed very close to each other, है ना। कह रहा है कि सॉलिड जो है वो पदार्थ है जिसमें आपके पार्टिकल्स बिल्कुल एक दूसरे के क्लोज होते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है कि आपके लिक्विड और गैस के कंपेरिजन में जो अभी आपके पार्टिकल्स हैं वो क्या है, एक दूसरे के पास पास हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे कह रहे हैं कि solids are usually hard and have fixed shape, है ना। कह रहा है कि यहाँ पे ये सॉलिड जो है मुख्यतः क्या होता है, हार्ड होता है, जैसे कि आप लोग लोहा, सिल्वर, चांदी, वुड, इन सारी चीज़ों को आप लोगों ने देखा होगा। और उसका एक जो है फिक्स्ड शेप होता है ना, फिक्स्ड जो है आकार होता है। ओके, उसके बाद से एग्जाम्पल में यहाँ पे आप देख सकते हैं pencil, book, chair and marble, ये सभी के सभी क्या है आपके उदाहरण हैं solids के। नेक्स्ट उसके बाद से कह रहा है कि if you apply force some solid can change their shape. यहाँ पे कह रहा है कि यदि हम, अ, जो है, अ, बहुत, अ, सारे ऐसे solids भी होते हैं, जब हम उस पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो क्या होता है, अपना जो है आकार बदल लेता है। जैसे कि एग्जाम्पल में यहाँ पे कह रहा है कि dough can be rolled out into chapati. आप लोगों ने जो है आटा गुना हुआ आटा देखा होगा, जब जो है उस, उसको जो है रोल किया जाता है तो वो क्या होता है, चपाती यानी कि रोटी में कन्वर्ट हो जाता है। And interesting shape can be made out of clay. और यहाँ पे कह रहा है कि और क्ले को जो है हम जिस भी आकार का बनाना चाहें बना सकते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि some solid on applying force can be bent और ब्रोकन। कह रहा है कि लेकिन कुछ जो solids होते हैं उन पे फोर्स अप्लाई करने के बाद वो क्या होते हैं, टूट जाते हैं या फिर मुड़ जाते हैं। जैसे कि आपके मेटल्स के जो भी चीज़ें हैं आप लोगों ने देखा होगा। और लकड़ी की अगर हम बात करें तो उसे जो है बे-, अ, जो, जो उस पर फोर्स अप्लाई किया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। नेक्स्ट उसके बाद से तो इसका मतलब यही, और यहाँ पे आप यहाँ पे फिगर में भी देख, देख सकते हैं ये सभी के सभी क्या है जो है ये solids के उदाहरण हैं। तो solids के जो पार्टिकल्स होते हैं वो वेरी क्लोज होते हैं एक दूसरे के, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं liquids की। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका liquids है और liquids के particle in the comparison of solids क्या है, थोड़े थोड़े दूर दूर हैं, है ना, लेकिन जो है गैस के कंपेरिजन में क्या है, थोड़े पास पास है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए आइए पढ़ते हैं आपके solids liquids के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं कह रहा है कि liquids are substances in which the particles are not very closely packed, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि लिक्विड वो पदार्थ है जिसमें पार्टिकल क्या होते हैं, क्लोजली पैक्ड नहीं होते हैं। Unlike solid they have no fix shape and can flow. यहाँ पे कह रहा है कि ये जो है ना सॉलिड की तरह इसका कोई फिक्स शेप नहीं होता है और ये फ्लो कर सकते हैं, जबकि आपका सॉलिड फ्लो यानी कि बहता नहीं है। Okay, they take the shape of the container they are poured into. यहाँ पे कह रहा है कि हम जिस भी, अ, जो है बर्तन में इसको प्यूर्ड करें, पूर्ड करें यानी कि उड़े लें यानी उसको ढलकाएं, तो वो जो है उसी का शेप, उसी का आकार जो है उस बर्तन का आकार क्या करता है, ले लेता है, ठीक है ना। एग्जाम्पल में अगर हम लोग बात करें तो water, milk and juices are example of liquids. तो जो है ना यहाँ पे वाटर हो गया, जूस हो गया, ये सभी के सभी क्या हैं आपके, अ, जो है लिक्विड के एग्जाम्पल्स हैं, उदाहरण हैं। उसके बाद यहाँ पे कह रहे हैं कि if you pour some orange juice into a glass it will take the shape of the glass. यहाँ पे कह रहा है कि यदि जो है हम क्या करें, कुछ ऑरेंज जूस को किसी ग्लास में अगर हम लोग डालते हैं तो वो क्या करेगा, उसी ग्लास का जो है आकार ले लेगा, यानी कि हमको वो ऑरेंज जूस किसके आकार में लगेगा, तो आपके ग्लास के आकार में। If we will pour it into a bowl it will take the shape of the bowl. यहाँ पे कह रहा है कि यदि उसी उसी ऑरेंज जूस को हम लोग किसी बाउल में जो है उड़ेले तो वो क्या होगा, वो जो है उसकी बाउल का शेप ले लेगा। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पैरा जो आप देख सकते हैं लिक्विड के बारे में। तो यहाँ पे लिखा हुआ liquid can flow from one place to another and so are also called fluids. यहाँ पे कह रहा है कि जो है ना लिक्विड क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जो है फ्लो करता है, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको, फ्लूइड्स बोलते हैं। उसके बाद से नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे गैसेज की। तो गैसेज यहाँ पे देख सकते हैं, गैसेज के जो भी पार्टिकल हैं वो कुछ ज़्यादा ही दूर दूर हैं, ठीक है ना। तो आप हाँ स्टार्ट करते हैं ये गैसेज के बारे में। तो gases are substances in which the properties are very loosely packed, है ना। कह रहा है कि गैसेज वो पदार्थ है जिसमें हमारे पार्टिकल्स क्या होते हैं, बहुत ही जो है लूजली पैक्ड होते हैं। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे सॉलिड और लिक्विड से क्या है, इसके जो भी पार्टिकल्स हैं वो लूजली पैक्ड हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे they too have no fixed shape. और यहाँ पे कह रहा है कि जिस तरह से लिक्विड का कोई फिक्स्ड शेप नहीं होता है, बिल्कुल इसी तरीके से जो है गैसेज के भी कोई फिक्स्ड जो है जो है शेप नहीं होता है। ओके, तो यहाँ पे अगला जो नेक्स्ट लाइन है देख सकते हैं, unlike liquids they occupy all the available space in a container. यहाँ पे कह रहा है कि ये जो है ना, ये भी liquids की तरह नहीं होता, ये क्या करता है, ये जो है ना जितनी भी कंटेनर की जितनी एरिया रहेगी है ना, स्पेस जो भी है वो पूरा का पूरा ऑक्यूपाई कर लेगा, है ना। Air and cooking gas are example of gases. और हवा और जो आपका कुकिंग गैस है जिससे हम लोग खाना बनाते हैं, जो एक सिलेंडर के अंदर पूरा भरा हुआ रहता है, वो उदाहरण है किसके, गैसेज के। Air is actually a mixture of gases such as oxygen, nitrogen, carbon dioxide. और एयर यहाँ पे वास्तव में होता क्या है, तो ये जो है गैसेज का मिक्सचर होता है, जैसे और इसमें कौन कौन सी गैसेज होती हैं, तो आपका ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड। और यहाँ पे उसके बाद से fluid include both liquids and gases. अगर हम लोग फ्लूइड की बात करें तो जो आपका लिक्विड और गैसेज दोनों के दोनों ही क्या है आपके फ्लूइड के उदाहरण हैं। और यहाँ पे जो है एग्जाम्पल में फिगर है ये लिक्विड का और ये आपका यहाँ पे गैसेस का। ओके, उसके बाद चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। आपका जो नेक्स्ट पेज आप देख सकते हैं, अगला है let's remember. और इसमें क्या करना है हमें, जो यहाँ पे जो भी चीज़ें दी गई हैं उसमें सॉलिड के लिए एस यहाँ पे लिखना है, लिक्विड के लिए एल लिखना है और गैसेज के लिए जी लिखना है। और उसके बारे में यहाँ पे एक फीचर भी लिखना है in terms of its particle, है ना, यानी कि उसके जो भी पार्टिकल्स हैं वो लूजली पैक्ड हैं कि वेरी लूजली पैक्ड हैं कि क्लोजली पैक्ड हैं, वो फीचर भी यहाँ पे लिखना है। तो ये आप लोग खुद से करके मुझे चेक कराएंगे। ओके, नेक्स्ट उसके बाद हम लोग बात करते हैं चेंजेस ऑफ स्टेट्स, है ना, यानी कि स्टेट्स कैसे जो है चेंज होता है, अवस्था एक एक अवस्था से यानी कि सॉलिड से लिक्विड में, लिक्विड से गैस में कैसे चेंज होता है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, कह रहे हैं कि matter can change it form from one state to another. हम लोग अगर द्रव्य की बात करें तो ये जो है अपनी एक अवस्था से बदल के दूसरी अवस्था में कन्वर्ट हो जाता है। The process by which a solid changes into a liquid is called melting. और यहाँ पे कह रहे हैं कि वो प्रक्रिया जिसमें आपका कोई सॉलिड चेंज होके किसी किसी लिक्विड में चेंज होता है तो हम लोग उसको कहते हैं मेल्टिंग। मेल्टिंग मतलब क्या होता है? पिघलना। ओके, और उसके बाद से कह रहे हैं कि when you take out an ice cube from the freezer and leave it at room temperature you will see that the ice start to melt into water. यहाँ पे कह रहा है कि यदि आप कोई भी फ्रिज से एक क्यूब निकाले और उसको निकाल के जो है रूम टेम्परेचर पे रख दे तो आप लोग क्या देखेंगे कि वो धीरे धीरे जो भी आपका आइस है वो पानी में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, यानी कि वो पिघलना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि when this water is heated further water start to changing into water steam. और यहाँ पे कह रहे हैं कि वो पानी जो आइस से कन्वर्ट हुआ अगर उसको हम लोग और गर्म करें, उसको और हीट प्रदान करें तो वो जो है वेपर में चेंज हो जाएगा, यानी कि वो क्या बन जाएगा, आपका भाप बन जाएगा। ओके, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ कह रहा है कि the process by which a gas change into a liquid on cooling is called condensation. यहाँ पे कह रहा है कि वो प्रक्रिया जिसमें आपका जो है गैस जो है लिक्विड में चेंज होता है ठंडा करने पे, उस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं कंडेंसेशन। यानी कि वेपर का चेंज होना लिक्विड में क्या कहलाता है, गैस का चेंज होना लिक्विड में क्या कहलाता है, कंडेंसेशन। उसके बाद से यहाँ पे कह रहे हैं कि when you hold a cold steel plate over a pot of boiling water you will see tiny drops of water condensing on the tray. यहाँ पे कह रहे हैं कि यदि कोई उबलते हुए पानी के कंटेनर के ऊपर आप कोई प्लेट रखें तो आपको क्या दिखाई देगा कि वो जो भी गैस वेपर है वो उड़ के और उस जो है आपने ट्रे लगाया है उस कंटेनर के ऊपर, उस पे जाके धीरे धीरे कलेक्ट होगा और वहाँ से जो है ड्रॉपलेट बनने शुरू हो जाएँगे, यानी कि वहाँ पे जो है कंडेंसेशन की प्रक्रिया जो है स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद से नेक्स्ट यहाँ पे जो आप देख सकते हैं the process by which a liquid changes into a solid on cooling is called solidification. और यहाँ पे कह रहा है कि वो प्रक्रिया जिसमें आपका लिक्विड चेंज होता है सॉलिड में कूल करने पे, यानी उसका टेम्परेचर हम लोग लो करते जाएं, यानी उसको हम फ्रिज में रख दें उस पानी को और वो चेंज होने लगेगा सॉलिड में, यानी कि आइस क्यूब में, तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है सॉलिडिफिकेशन, है ना। यानी कि liquid changing into solid is called solidification. Okay, उसके बाद से कह रहे हैं कि freezing of water into ice is a form of solidification, है ना। यानी कि वाटर का फ्रीज होना आइस में क्या कहलाता है, ये एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है आपका सॉलिडिफिकेशन का। If you fill water in an ice tray and keep it in the freezer you will see that after some time the water turns into ice. यहाँ पे कह रहे हैं कि आप किसी भी ट्रे में या फिर किसी भी जो है वस्तु में आप वाटर जो है रख के उसको अगर फ्रीजर में जैसे ही रखते हैं तो आप लोगों को क्या दिखेगा कि आपका वाटर जो है किसमें कन्वर्ट हो गया है आपके आइस में। तो ये जो है उदाहरण है किसके, ये जो है सॉलिडिफिकेशन के। और यहाँ पे फिगर में भी आप देख सकते हैं, फिगर में हर एक चीज़ें बिल्कुल अच्छे से समझाई गई हैं। ये देखिए, ये जो है आपका आइस है, इसको गर्म किया गया तो पहले तो ये जो है आपका वाटर में चेंज हुआ, सॉलिड से किसमें चेंज हो गया, ये लिक्विड में। उसके बाद से और उसको हीट प्रदान हो रहा है जैसे जैसे, तो वो फिर जो है आपका यहाँ पे देख सकते हैं जो है गैस में कन्वर्ट हो गया है। तो ये और ये जो भी आपके स्टेट्स ऑफ मैटर हैं ये एक दूसरे में इंटरचेंज होती हैं, यानी कि जब चाहे हम लोग उसको सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, गैस से लिक्विड और सॉलिड हम लोग जो है बना सकते हैं। यानी कि जो भी है आपकी स्टेट्स ऑफ मैटर वो जो है चेंज होती रहती है। और रिमेनिंग पार्ट इस चैप्टर का हम लोग डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। ओके।